सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने कंप्यूटर या Laptop को शटडाउन कैसे करें। इस वीडियो में मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा और कुछ शॉर्टकट्स भी बताऊंगा जिससे आप अपने कंप्यूटर या Laptop को केवल एक मिनट के अंदर, एक सेकंड के अंदर शटडाउन कर पाएंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों कंप्यूटर या Laptop को शटडाउन करने का सबसे पहला जो तरीका होता है वो यहाँ पर आपको कोने में एक विंडोज़ जैसा आइकन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पावर बटन मिलेगा, तो आपको यहाँ पावर बटन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा शटडाउन का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका कंप्यूटर या Laptop शटडाउन हो जाएगा। ये तो हो गया पहला तरीका। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कुछ शॉर्टकट्स। तो पहला शॉर्टकट्स है आल्ट प्लस एफ फोर। तो आपको एक साथ आल्ट प्लस एफ फोर दबाना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा शटडाउन का। अब यहाँ पर जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका कंप्यूटर या Laptop तुरंत से शटडाउन हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको दूसरा शॉर्टकट बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर प्रेस करना है विंडोज़ प्लस एक्स। जैसे आप विंडोज़ प्लस एक्स दबाएंगे एक साथ तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेगा। तो नीचे देखिए एक ऑप्शन है शटडाउन और साइन आउट। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे शटडाउन और साइन आउट, तो यहाँ पर आपको शटडाउन, स्लीप, साइन आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर शटडाउन पर क्लिक करके आप अपने कंप्यूटर या Laptop को तुरंत से शटडाउन कर सकते हैं। ये हो गया दूसरा शॉर्टकट। अब चलिए मैं आपको तीसरा शॉर्टकट भी बता देता हूँ। तीसरा शॉर्टकट, आपको अपने कीबोर्ड में control plus alt plus delete button दबाना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा, देखिए। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर देखिए पावर बटन का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको शटडाउन का ऑप्शन मिल जाएगा। और जैसे आप शटडाउन पर क्लिक करेंगे तो आपका कंप्यूटर या पीसी तुरंत से शटडाउन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने कंप्यूटर या Laptop को शटडाउन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।